असलाम आलेकू MPH, विलकम टो खदिजस टिप आज मैं आपके लिए एक डाइट प्लैंन लाइए हूँ अगर आप चाहते हैं कि आप अपने वजन में एक तब्दीली लाएं आप अपना वजन कम करना चाहते हैं यह टिप आपके लिए है मेरी यह रेमेडी आपके लिए है मैं आपको एक हफ़ते का डाइट प्लाइन दूंगी जिसमें डेफिनिटली आप अपने दो से तीन केजी वजन को कम कर सकती हैं अगर आप मेरे मशवरों पर अमल करेंगी तो आप इसको जरूर पूरा कर सकती हैं और अगर आप में हिम्मत है और आप अपने इरादे में पकी हैं तो आप यकिनां कर सकती हैं जैसा कि आप सब जानते हैं कि वजन बढ़ाना बहुत असान है लेकिन उसको कम करना बेहद मुश्किल होता है आप अपना वजन इतने असानी से कम नहीं कर सकते जब तक आप में एक जजबा ना हो कि आपने वाकी अपना वजन कम करना है सबसे पहले जो है मैं आपको कुछ बाते अडवाइस करूँगी आपको इस पे अमल करना है एक तो अपनी नींद आपने कम करनी है सुबह के वकत बिल्कुल भी नहीं सोया करें रात को अपनी नीन पूरी लिया करें ज्यादा देर तक जागने से और सुबह ज्यादा देर तक सोने से भी मुटापा आता है सुबह की वाक बहुत जुरूरी होती है morning वाक आपको 20-25 मिनट लाजमी करने चाहिए अगर आप जोगिंग कर सकती है तो आप जोगिंग करें नहीं तो आप आराम आराम से चहल कदमी भी कर सकती है 20-25 मिनट यह बहुत जुरूरी होते हैं हमारा जिसम इसमे एक्टिव हो जाता है सूरज की रोशनी हम पर पढ़ती है और जो हमारे जिसम पर बहुत अच्छी तबदीली लाती है इसके अलावा आप हफ़ते में कोशिश कीजिएगा कि दो दिन आप रोजा रखें जैसा पीर का और जम्रात का रोजा होता है ऐसा हम अगर करें तो इससे भी हमारे जिसम में काफी तबदीली आती है पानी का इस्तमाल आप ज्यादा करें ज्यादा से ज्यादा पानी पीए लिकवर्ट चीजे लें खाने की चीजे को कम कर दें इसके लिए सबसे ज्यादा अच्छी फ्रेश जूस होती है डिबे वाले जूस या कैमिकल वाले जूस बिलकुल अच्छे नहीं होते आप इनको बिलकुल नहीं पिया करें फ्रेश जूस बहुत अच्छे होते हैं जैसे कुकेंबर का जूस हो गया टरमाटर का जूस आप निकाल लें इसके लावा आप ओरंज जूस पी सकती हैं एपल जूस ले सकती हैं, यह जूस आप के लिए बहुत जोरी हैं एक कप कम असकम दूद का लाजमी लिया करें खासकर औरतों को मैं मश्वरन दूँआ दूद लाजमी पिया करें कैलशियम की कमी आईरन की कमी दूट से पूरी होती है और हमारी हड़ियां जो है वो कमजोर नहीं होती अब मैं आती हूं अपने डाइट प्लान की तरफ आज मैं आपको बताऊंगी कि आप एक हफ़ते में ऐसा कौन सा प्लान है जो आपका वजन कम करने में मदद देगा और ये बहुत मुफीद है आजमाया हुआ है अगर आप इस पे अमल कर लेती है तो आप यकीनां दो से तीन के जी अपना वजन कम कर सकती है वेट कम करना बहुत मुश्किल नहीं है इसमें जैसा के आप सब देख रहे हैं ये मेरे हाथ में कलोंजी के चंद दाने हैं खुजूरे हैं तीन किश्मिश छोटी वाली देसी किश्मिश मैंने लिये और बदाम है छिले में पंदरा अदद आपको रुजाना सुबह उठते ही सबसे पहले कलोंजी थोड़ी सी मुँ में डालनी है और उसके बाद आपने तीन अदद खुजूरे खा लेनी है इसके एक घंटे के बाद आपको ये पंदरा बदाम और उसके साथ साथ हर बदाम के साथ आपने एक किशमिश या दो किशमिश के दाने मुँ में डाल लेने है और इनको बहुत अच्छे से चबाना है अच्छे से इनको मसलना है पौडर मुँ में बनाना है एक एक बदाम को आपने तकरीबन पंदरा से बीस बार उसको चबाना है अगर आप ज्यादा देर तक चबा सकती हैं तो और भी अच्छा है इस तरह करने से आप देखेंगी कि आपके वजन में बहुत तब्दीली आ जाएगी उसकी वज़ा क्या है? उसकी वज़ा ये है कि आपने ये जो बदाम और किश्मिश ली हैं और उपर से खुजूरे खाईएं ये आपके मेदे को भरा भरा रखेंगी आपको कुछ ज्यादा खाने की जरूरत नहीं महसूस होगी जब आप कुछ खाने की जरूरत नहीं महसूस करेंगी तो जाहरा आप इदर उदर मूँ नहीं मारेंगी कुछ इधर उधर का नहीं खाएंगी इसके साथ-साथ आपने एक हफ़ते तक पुदीने का और अजुआइन का अरक पीना है उसका पानी निकालके उबालके पीना है अपने चंद पत्ते पुदिने के लेने हैं एक चमच छोटा टी स्पून जो होता है आपने अजवाइन के लेना है उसे दो कप पानी में डालके एक कप बना लेना है जब वो एक कप बन जाए तो आपने उसको पी लेना है इसी तरह आप दिन में तीन बार इस कवे को पीएंगी और ये खाने के बाद आपने दुपहर मे कोई चीज नहीं लेनी अगर आपको भूप महसूस हो या शाम के टाइम आपको ज्यादा भूप महसूस हो तो आप एक कप चाई के साथ कुछ बिस्किट ले सकती है या पांच से छे खुजूरे आप ले सकती है खुजूरे आप जब भी खाएं ताक अदद में खाएं जैस आपने मतन में या देसी मुरगे में शोरबे में डिप करके अपनी रोटी को खाना है और आप अपनी रोटी एक करेंगी एक से ज्यादा रोटी नहीं खाएंगी चाहे आप गंदुम की खाएं चाहे आप बेसन की खाएं चाहे आप मकई की खाएं आपने उसे शोरबे में वो शोरबा के साथ आपने खाना है आपने कोई बोटी नहीं लेनी आपने कोई वेजटेबल नहीं लेना है कुछ भी नहीं करना है एक हफता आप इस डाइट प्लैन पर अमल करेंगे आप देखेंगी दो से तीन केजी आपके यकीनन कम होते हैं यह बहुत अच्छा डाइट लाना है इस से आप भटेए गानी पानी आप जितना मर्जी इसमें पीए पानी पीने की कोई पाबंदी नहीं है फ्रेश जूस भी आप ले सकती हैं हर किसम की चीज़ आप ले सकती है लेकिन और कुछ भी खाना नहीं है इसके लावा जो मैंने जैसा आपको बताया आपने ऐसा करना है ऐसा करेंगी तो आप खुद देखेंगी और आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगी कि आपने इस पे अमल किया है कि नहीं किया और अगर नहीं किया तो जरूर कीजेगा अमीद करते हूँ मेरी यह वीडियो मैंने इस पे बहुत अमल किया है और मुझे मतलूबन अताइज भी हासल हुए है और मैं चाहती यही हो कि आप भी इस पे अमल करें ताके आपको भी इसका रिजर्ट नजर आए इसके लावे यह हड्यों के लिए भी बहुत मुफीद है अगर आप देखेंगी तो हर औरत को य चीज़े लाजमी लेनी चाहिए यह हड्यों के लिए दमा के लिए नजाम हजम के लिए बेहद मुफीद चीज़ें और